Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे PULLBACK TRADING STRATEGY की। तो आप कहोगे यार ये PULLBACK TRADING STRATEGY क्या चीज़ है। कुछ दिन पहले मैंने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था IRCTC का, तो क्लियर, क्लियर कट आपको बताया गया था PULLBACK STRATEGY क्या होती है। लेकिन अब रिजल्ट के साथ आपको देखने को मिलेगा कि PULLBACK STRATEGY का एग्जीक्यूशन और उसका फायदा जो IRCTC में आप पिछले 15-20 दिनों के अंदर जो बड़ा धमाका देख पा रहे हो ना, वो धमाका बिल्कुल PULLBACK STRATEGY का कमाल है। जैसा कि मैं आपको हमेशा कहता हूं कि Stock Market में इन्वेस्टमेंट जो है वो रिस्क वहां पे एसोसिएटेड होता ही होता है, तो इसीलिए आपका हमेशा गोल होना चाहिए कि सबसे पहले रिस्क को कम किया जाए, हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप्स के ऊपर काम किया जाए, हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप्स, क्योंकि वहां पे रिस्क कम रिवॉर्ड ज्यादा होता है। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहता हूं, देखिए PULLBACK का जो कॉन्फिडेंस होता है ना वो बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि PULLBACK की स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं स्ट्रेटेजी को IRCTC के एग्जांपल के साथ। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। IRCTC Stock को जरा तसल्ली से देखिए आपको कि ये हो क्या रहा भैया, ये Stock कहाँ पहुंच चुका है IRCTC का, ये देखिए जरा ऑलमोस्ट 6 से 7% का उछाल यहाँ पे देखने को मिला। अगर आज की डेट में देखो तो एफ एंड ओ सेगमेंट में आइडिया के बाद दूसरे नंबर पे आपको IRCTC ही देखने को मिल रहा होगा। अब इतनी तेज भागा तो इसकी तैयारी ऐसा नहीं कि आपको कल ही पता लग गया कि भाग गया, तो पहले से सेटअप बनता है, सारी चीजें उसी हिसाब से तैयार होती हैं। और हम आपके लिए PULLBACK STRATEGY कब लेके आए थे, Jun 26, यानी कि आज से 20 दिन पहले। IRCTC PULLBACK clear cut हमने आपके लिए मेंशन किया था, भाई IRCTC का PULLBACK आया है, तैयार रहना, रिस्क ना के बराबर होने वाला है और आपको बहुत मजे आने वाले हैं और बहुत बड़ा धमाका यहाँ पे होने वाला है। अब आप कहोगे क्या बात कर रहे हो, इस वीडियो को दोबारा देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो भी वीडियोज हम क्रिएट करते हैं उनको मैं आपको क्लियर कट कहता हूँ कि उनको टिप या रिकमेंडेशन मत समझा कीजिए, उनको लर्निंग के हिसाब से आपको यूज करना और साथ के साथ उन स्टॉक्स पे रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट, क्योंकि मैं आपको हमेशा ये कहता हूं कि अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट के साथ आप चलते हो तो आपको 100 में से 100 बार सही होने की जरूरत नहीं है, 30-40% बार भी अगर आप सही हो गए तब भी आप मालामाल हो जाओगे। और बाकी बड़े लॉसेस को अवॉइड करने हैं। हाँ, आपके सेटअप, ये मार्केट है, यहाँ अप डाउन होता रहेगा, इसीलिए हमेशा आपको रिस्क मैनेजमेंट के साथ काम करना है। अगर चीजें आपके अगेंस्ट जा रही हैं तो उसके लिए आपको पहले ही तैयार होना है और रन टाइम पे भी अगर तैयार होना पड़े तब भी देखिए। और अभी मैं IRCTC के ऊपर आपको फिर से लेके जाऊंगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मैंने पहले का आपको मिलेगा यहाँ पे। ये देखिए, ये IRCTC का monthly chart, weekly chart, daily chart. हम आपके लिए वीडियो कब लेके आए थे, जब ये बड़ी कैंडल के बाद फिर कंसोलिडेशन चल रहा था, हल्का सा डरावना सिस्टम फिर से आपको देखने को मिला। और उसके बाद क्योंकि हमारा तो डीप यहाँ पे नाइनटीन सिक्सटी एट के, के अराउंड का स्टॉप लॉस था। और उसके बाद देखिए थोड़ा सा करेक्शन और जैसे ये रिजॉल्व हुआ बड़ा धमाका आपके सामने। अगर आप इस गेन को देख लो, ये पूरी की पूरी IRCTC के STOCK को तसल्ली से समझिए, ये क्या था, इस वाले लेवल का जो ब्रेकआउट हुआ था उसका PULLBACK था, था कि नहीं था। उसके बाद अगर आप ओवरऑल देखोगे तो क्या है, impulse correction impulse correction impulse. आप कहोगे वाह यार, ये पूरी इंपल्स 1600 से 2400 चली गई, यानी कि 50% इसने रिटर्न आपको दे दिया, ऑलमोस्ट मोर देन फिफ्टीन पर, फिफ्टी परसेंट मैं कहूंगा आपको यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर तसल्ली से आप समझोगे तो इंपल्स करेक्शन, ये देखिए ये रैली, समझ रहे हो आप, ये ये पूरा मूवमेंट इस तरीके से चला, पूरा प्रोसेस को समझिए। इसीलिए हम यहाँ पे PULLBACK स्पेसिफिक टू, अब देखिए जब ये PULLBACK आता है ना, अभी यहाँ पे क्या है, वीकली पे मूविंग एवरेज से काफी दूर ये STOCK है, तो आप क्या करोगे, डेली को अपने बिल्कुल गोल के लिए डेली को सेट करोगे। और इस डेली के टाइम फ्रेम के हिसाब से अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे क्लियर कट, जैसा कि पहले वीडियो में भी आपको बताया था, फिर से मैं रिपीट करूंगा, जब भी आप PULLBACK के लिए देखते हो तो सबसे पहले देखिए जो इंपल्स बनी थी, क्या इसमें वॉल्यूम था? अगर वॉल्यूम है तो मतलब तो PULLBACK का जो वॉल्यूम होगा वो कम से कम होगा, और PULLBACK का वॉल्यूम इसके इंपल्स के कंपैरिजन में आपको कम लगेगा, तो मतलब आपकी ये प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है, बहुत हाई। अब आप कहोगे कैसी बात करोगे, मतलब ये वही बात होगी, इंपल्स बनी, करेक्शन आया, इंपल्स जो ये PULLBACK आया है, जो correction in terms of PULLBACK आया है, PULLBACK मतलब पिछले एरिया के ब्रेकआउट का PULLBACK ही है जो आया है, तो ये एक बहुत ही एक करेक्शन की तरह आया है जो कि बड़ा धमाका करेगा। अब इस PULLBACK के रिजोल्यूशन का पार्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए आप देख रहे हो इस पार्ट को, ये PULLBACK का रिजोल्यूशन किस तरीके से हुआ है, हायर लो और हायर हाई। आप कहोगे वाओ, फिर से अब इस पर्टिकुलर पार्ट को देखोगे आप, यहाँ पे भी ब्रेकआउट के बाद PULLBACK आया है, आप कहोगे यार ये तो एक और लर्निंग मिली है। और उसके बाद इसको आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखोगे, जैसे वीकली के हिसाब से हमने देखा, ये डेली के हिसाब से, आवरली के एंड ऑल के हिसाब से आप देखोगे, और ये फिर रैली कंटिन्यू, आप कहोगे मजेदार। अगर मैं रिटर्न ही आपको यहाँ पे दिखा दूं तो आपको यकीन नहीं होगा, आपको कैश मार्केट में ही नहीं, इसी लेवल से 2100 के लेवल के आसपास हम लेके आए थे, उससे ऑलमोस्ट 17-18%, 20% के आसपास रिटर्न इसने दे दिया। ये तो पर्टिकुलर जब आपको पता है कि एक STOCK मूव कर रहा है, अब ये एफ एंड ओ सेगमेंट का STOCK है, अब ये 2100 का लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस टाइम पे प्राइस ये था, तो आप क्या करोगे, खाली कैश सेगमेंट में इतना ही आपने कहा यार आपने शेयर खरीदे और इतना ही कमा के बैठ गए। लेकिन जब PULLBACK वाली स्ट्रेटेजी होती है यहाँ पर कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा होता है, तो यहाँ पे आप सोचते हो यार थोड़ा रिस्क लिया जाए, रिस्क लिया जाए तो कहाँ से कमाई होगी। देखिए असली कमाई जो होती है वो होती है यहाँ से।
ये देख रहे हो आप, ये है इस STOCK का डेली चार्ट, ये डेली चार्ट है IRCTC के जुलाई के 2100 का कॉल, समझ रहे हो, 2100 का कॉल है ये। अब आपको क्या 2100 का कॉल मतलब जब आप देखिए ऑप्शंस में ये ऑप्शन है, जब आप एंटिसिपेट कर रहे हो कि प्राइस यहाँ से ऊपर भागने वाला है तो हमेशा आप सोचते हो कि कॉल है नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस की। तो 2100 का कॉल आपने इस लेवल पर अगर मैं देखूं तो क्या प्राइसिंग थी, 100 रुपीज के आसपास का ये, नब्बे सौ रुपीज के आसपास का ये प्राइसिंग थी जब ये ब्रेकआउट हो रहा था। और स्टॉप लॉस आपका देखिए, लेकिन भाई कॉल पुट ऑप्शन में भाई ऑप्शंस में रिस्क और बढ़ जाता है, तो इसीलिए यहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई रखनी पड़ती है। देखिए सीधे 100 रुपये से गेन कितना हुआ आपका, 350। और एक लॉट इसका अगर आप देखोगे IRCTC का एक लॉट है ऑलमोस्ट 325 की क्वांटिटी। आपको यार 325 की क्वांटिटी है, मतलब आप सोचिए, मतलब 100 से सीधे 350, ऑलमोस्ट ढाई सौ, अ, रुपीज, ढाई सौ रुपीज पर शेयर का गेन आपका, और मल्टीप्लाई कर लीजिए 350 से आपको, ये तो बहुत ही अच्छी बात है यार, ये तो भाई माला माल हो गए। तो ये स्ट्रेटेजी, लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस में जाने के लिए कॉन्फिडेंस, रिस्क, रिस्क मैनेजमेंट और इंपॉर्टेंट, क्योंकि कैश में तो क्या है आपका लिमिटेड रिस्क है, आपका लिमिटेड रिस्क है, आपने कितने भी शेयर खरीदे उस हिसाब से रिस्क देखिए। यहाँ पे आपका उसी प्राइस पे कितने शेयर खरीदे और उसी प्राइस पे यहाँ पे मैं कहूंगा आपने एक लॉट ऑप्शंस का लिया, गेन देखिए, और आप कैश में गेन देखिए, ऑप्शन में गेन देखिए, उसी हिसाब से कैश में रिस्क देखिए और ऑप्शन में रिस्क देखिए। बट इसीलिए PULLBACK TRADING STRATEGY बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छी। तो IRCTC के इस PULLBACK को समझा मैंने, ऑप्शंस का एग्जांपल आपको इसीलिए दिया कि इस टाइम पे अब आपको हो गया स्ट्राइक प्राइस ऑप्शन में कैसे चूज करते हैं, क्योंकि हमको पता है कि भैया 2100 का लेवल पार होगा तो ये बड़ा धमाका यहाँ पे होगा, हमारा स्टॉप लॉस इस पॉइंट के नीचे जो थर्टीएथ जून का है यहाँ पे बनेगा इंप्रोवाइज स्टॉप लॉस। अब ये जब गया तो 2100 का लेवल पार होते ही जितने ऊपर ये जाते रहेगा ऑप्शन का प्राइस आपका उतना बढ़ता रहेगा वहां से। आपको गया ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अब, अब लेके आते हैं हम अपने PULLBACK के लिए आरएसआई को। अब जब PULLBACK के करेक्शन रिजोल्यूशन को आप देखते हो ना, क्योंकि आप भाई ऑप्शंस पर अगर जा रहे हो तो फिर आपका सब कुछ होना चाहिए। ये देखिए, देख, ये बिल्कुल पर्टिकुलर इस करेक्शन रिजोल्यूशन को आरएसआई पे भी आप देखिए, बिल्कुल बना कि नहीं बना हाई। इस कैंडल ने, इस कैंडल के ब्रेक होते ही सारी सिचुएशन आपकी पॉजिटिव हो गई, आप बहुत ही बढ़िया। और इसी तरीके से यही नहीं, आपको एक, एक पार्ट को ही मत देखिए, पुराने करेक्शन रिजोल्यूशन को भी देखिए, इस करेक्शन रिजोल्यूशन को देखिए, यहाँ पे हर करेक्शन रिजोल्यूशन, इस करेक्शन रिजोल्यूशन को देखिए जब आपके लिए वीडियो क्रिएट किया गया था, और इससे पहले जब ये बड़ी करेक्शन आई थी, मैं आपको एक बात कहता हूं कि करेक्शन रिजोल्यूशन के लिए हमारे पास दो चीजें होती हैं, फेलियर स्विंग और नॉन फेलियर स्विंग। इसको हमेशा ध्यान रखा कीजिए, फेलियर स्विंग और नॉन फेलियर स्विंग को, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये ट्रेंड रिवर्सल की टेक्निक यहाँ पे हम करेक्शन रिजोल्यूशन पे यूज करते हैं। आप इसी पर्टिकुलर चीज को देखोगे, हाई बना, क्या बना यहाँ पे, पिछले हाई को तोड़ दिया, हायर हाई बन गया। अब क्या चाहिए हमको, हायर लो, क्या बना, हायर लो पार।
आपको यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर से एक कंसोलिडेशन पार। अब इसी चीज को आरएसआई में अगर मैं देखूं तो आरएसआई में क्या देखते हैं हम? आरएसआई में जो हमारे पास यहाँ पे कार्डवेल जी ने बहुत अच्छी चीजें बताई है रेंज शिफ्ट को, उनको समझने की कोशिश करते हैं। आप देखोगे, देखिए कहाँ गया, 60 पार, सुपर मोमेंटम जोन। कहाँ से गया? बियरिश जोन से। आपको होगा बहुत ही मजेदार सिचुएशन है भाई, ये तो पार होता जा रहा है। अब, अब जैसे दूरी बढ़ती जाती है तो आप कहते हो कि मैं आप खरीद लूं, और रिस्क आपका कम होना चाहिए, इसीलिए मूविंग एवरेज से जितनी पास हो उतना बढ़िया होता है। अब आपको क्या, ये तो बहुत, जैसे ये लेवल देखिए कितना रिस्क मूविंग एवरेज के पास है, बहुत ही कम रिस्क, हायर लो बनाइए आपका स्टॉप लॉस, और उसके बाद देखिए कितनी अच्छी सिचुएशन आपको देखने को मिली। तो ओवरऑल जो आपको समझना है उसको देखिए, रिस्क कम से कम हो, प्रोबेबिलिटी बढ़िया हो तो मजा बढ़िया आएगा। गेन आपने देख लिया, आईआरसीटीसी ने कितना दे दिया, ऑलमोस्ट ढाई सौ रुपए पर शेयर की कमाई करके आईआरसीटीसी ने दी। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सीखते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.